जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हैशटैग बीके सिंह भारत में। और शुरू करते हैं हम 31 अक्टूबर की Current Affairs के सेशन। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने UN global climate action award 2020 जीता है? Greta Thunberg, Malala Yousafzai, global Himalayan expedition, इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा option three, global Himalayan expedition. Option three global Himalayan expedition इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये एक भारतीय संगठन है जिसने UN global climate action award 2020 जीता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल लॉन्च किया है? राजस्थान, तेलंगाना, हरियाणा, बिहार। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, हरियाणा। हाल ही में हरियाणा के मुख्यमंत्री, माफ कीजिएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा तेलंगाना। हाल ही में तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल को लॉन्च किया है। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। यूनेस्को ने हाल ही में हैदराबाद को पाक कला का शहर घोषित किया है। वर्तमान में तेलंगाना के मुख्यमंत्री है के चंद्रशेखर राव। वर्तमान के तेलंगाना के गवर्नर है डॉक्टर तमिलसाई सुंदरराजन। तेलंगाना में महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है Kanwar national, Kanwar tiger reserve, Amrabat tiger reserve, Kasu Brahmananda Reddy national park, Mahavir Harina Vanasthali national park, Mrigavani national park. Telangana police ने महिलाओं के लिए हाल ही में साइबर योजना की शुरुआत की है। ये थे तेलंगाना से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को मैं फिर से रिपीट करता हूँ। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल को लॉन्च किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक किसे घोषित किया गया है? ICICI bank, HDFC bank, DBS bank, Indian bank. इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, डीबीएस बैंक। हाल ही में डीबीएस बैंक को एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक घोषित किया गया है। डीबीएस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में हुई है। डीबीएस बैंक का हेडक्वार्टर सिंगापुर में स्थित है और वर्तमान में इस डीबीएस बैंक के चेयरमैन है पीटर सेठ और वर्तमान में डीबीएस बैंक के सीईओ है पीयूष गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य के विधानसभा अध्यक्ष सुकुमार हंसदा का निधन हुआ। उत्तराखंड, गुजरात, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, वेस्ट बंगाल। पश्चिम बंगाल के विधानसभा अध्यक्ष सुकुमार हंसदा का हाल ही में निधन हुआ है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है, जो कि हुगली नदी के किनारे स्थित है। वर्तमान में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी है और वर्तमान में पश्चिम बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ है। पश्चिम बंगाल में हाल ही में संधाने ऐप लॉन्च किया गया है। पश्चिम बंगाल में सुंदरबन नेशनल पार्क स्थित है। पश्चिम बंगाल में बक्सा नेशनल पार्क है। जलदपारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। पश्चिम बंगाल में हाल ही में मातृ स्मृति योजना की शुरुआत की गई है। पश्चिम बंगाल में स्नेहर पोरोस योजना की शुरुआत की गई है। साथ ही पश्चिम बंगाल में प्रोचेस्टा योजना की भी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? नरेंद्र मित्तल, यशवर्धन कुमार सिन्हा, डॉक्टर सतीश कुमार, ई गोसाई दास। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, यशवर्धन कुमार सिन्हा। हाल ही में यशवर्धन कुमार सिन्हा को भारत का नया सूचना आयुक्त बनाया गया है। इससे पहले यशवर्धन कुमार सिन्हा पूर्व विदेश सेवा के अधिकारी थे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने यानी कि एनएसडीसी ने किस कंपनी के साथ मिलकर अगले 10 महीने में एक लाख से अधिक महिलाओं को डिजिटल कौशल प्रदान करने की घोषणा की है? गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री, माइक्रोसॉफ्ट। हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने एनएसडीसी यानी कि राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के साथ मिलकर 10 महीने में एक लाख से अधिक महिलाओं को डिजिटल कौशल प्रदान करने की घोषणा की है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने एनएसडीसी के साथ समझौता किया है। तो माइक्रोसॉफ्ट का स्थापना 1975 ईस्वी में हुआ है। माइक्रोसॉफ्ट का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी शहर में स्थित है और वर्तमान में माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ है सत्य नडेला। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपने प्लेटफॉर्म पर डिजिटल गोल्ड लॉन्च करने की घोषणा की है? गूगल पे, फोन पे, भारत पे, पेटीएम। इसका सही उत्तर हो जाएगा Bharat Pay, option number three. Option number three Bharat Pay इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत पे पे भारत पे के सभी यूजर किसी भी समय 99.5 प्रतिशत शुद्ध 24 कैरेट के गोल्ड को खरीद एवं बेच सकते हैं। ये सुविधा गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम से पहले से उपलब्ध है। अब हाल ही में भारत पे पे गोल्ड, डिजिटल गोल्ड लॉन्च कर दिया गया है। तो भारत पे पे डिजिटल गोल्ड लॉन्च किया गया है तो भारत पे की राजधानी, भारत पे की स्थापना है, की गई है थी 2018 ईस्वी में और वर्तमान में भारत पे के सीईओ है अश्ववीर ग्रोवर, अश्ववीर ग्रोवर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत को भारतीय नौसेना के लिए अपने एफ एटीन नौसैनिक जेट देने की पेशकश की है? फ्रांस, अमेरिका, जापान, रूस। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, अमेरिका। हाल ही में अमेरिका ने भारत को भारतीय नौसैनिक के लिए एफ एटीन नौसैनिक जेट प्रदान करने की पेशकश की है। एफ एटीन राफेल के समान ताकतवर है। तो राफेल के समान ताकतवर है तो इससे आपको एक क्वेश्चन याद रखना है। राफेल उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट शिवांगी सिंह बनी है, जो कि वाराणसी की है। अमेरिका से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स है। अमेरिका ने हाल ही में ओपन स्काई ट्रीटी को छोड़ दी है। अमेरिका ने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट की उड़ान पर हाल ही में प्रतिबंध लगा दिया है, यानी कि बैन लगा दिया है। डब्ल्यू एच ओ से अलग होने की ऑफिशियली बात कही है अमेरिका ने, यानी कि अमेरिका अब डब्ल्यू एच ओ से अलग हो जाएगा। अमेरिका और भारत के बीच महत्वपूर्ण एक्सरसाइज युद्धाभ्यास होता है, वज्र प्रहार, टाइगर ट्रम्प, कोप इंडिया और एक युद्धाभ्यास, इसका नाम ही है युद्धाभ्यास। ये भारत और अमेरिका के बीच होती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किस उत्पाद को उगाने वाले किसानों के लिए बाजार हस्तक्षेप योजना शुरू की है? केसर, बादाम, सेब, नारंगी। दोस्तों ये मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर है, जिन्होंने हाल ही में सेब के किसानों के लिए बाजार हस्तक्षेप योजना की शुरू की, शुरुआत की है। तो सेब के उत्पादन के लिए जम्मू कश्मीर में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने इस योजना की शुरुआत की है। जम्मू कश्मीर सेब के उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। जम्मू कश्मीर में डल झील, वुलर झील, Dachigam national park, Kishtwar national park, और doctor Salim Ali national park स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्नातक चिकित्सा पाठ्यक्रमों में सरकारी स्कूलों के छात्रों को सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया है? ओडिशा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु राज्य सरकार ने चिकित्सा पाठ्यक्रमों में सरकारी स्कूलों के छात्रों को सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया है। इसको तमिलनाडु के विधानसभा में सर्वसम्मति से पारित किया गया है। मैंने आपको 30 अक्टूबर के Current Affairs में बताया था कि तमिलनाडु में युवा अधिवक्ता कल्याण योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत वैसे लॉ में पढ़ाई कर रहे छात्र जो कि अपनी लॉ की अपने लॉ से पास आउट हो चुके हैं और अभी हाल ही में प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उसको प्रैक्टिस करने के दौरान दो साल तक तीन हज़ार रुपये प्रति माह की दर से वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। तो युवा अधिवक्ता कल्याण योजना की शुरुआत तमिलनाडु में लॉ की पढ़ाई करने वाले छात्रों के लिए की गई है। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के वर्तमान में मुख्यमंत्री है एडापट्टी के पलानीस्वामी। वर्तमान में तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर है एडापट्टी के पलानीस्वामी। वर्तमान में तमिलनाडु के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु में हल्दी अनुसंधान संस्थान की शुरुआत की गई है। आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार बाजार कर्ज मामले में तमिलनाडु शीर्ष स्थान पर है। तमिलनाडु में कोविड संदिग्ध वार्ड की शुरुआत की गई है। मछली के उत्पादन में तमिलनाडु गुजरात को पीछे छोड़कर फर्स्ट स्थान पर आ गया है। मछली उत्पादन में भारत में पहला स्थान तमिलनाडु का है और दूसरा स्थान गुजरात सर का है। दोस्तों, ये थे इकतीस अक्टूबर के Current Affairs. मैं आपको बता दूं, मैं Daily Current Affairs को लेकर आता हूं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। बेल आइकन को दबाने के बाद आप ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, आपको Daily Current Affairs सबसे पहले मिल जाएंगे।